दाल तक डाल पिक्णम खिल को कॉंपटी Misty न्हीं इनकी डाल तयार होती एग वही पारटे हें लुग यहाल सींदू जरी जिरने c4-6 शाओर को सुंधे झाल झाल मुरा וपको थ fines सारह दिन के स्टीइट फ्ुट खाने के बाद है अब डिनर का टाइम है और डिनर होगा हमारे सागर वैषनु ढ़ापबरप आ है क्योंके यहां के खाने हमें बहुत पसंद है बांस बाज़ार में हैं अमबाला में हैं सागर वेहनुडावा पर हम आचुके हैं, रोटियों के थोपे जाने की आवादे आने लगी हैं, कुछ बगारों की खुछ्ब में नाग तक पहुंचने लगी हैं, अंदर चल के देखते हैं क्या क्या चल रहा है इस किछन में तागर वेहनुडावा के अंदर हम आज गए हैं, हमारे साथ खड़े हैं, दुआ सहाब यह पूरी फैमिली बिजनिस को रन करती है, बच्चे बड़े सारे लगे रहते हैं, आखिर में जो रिजल्ट आता है, तो हमारे टेबल पर महसूस होता है, कि हाँ कोई पोड़क बन कर आज क्या क्या खिला रहे हैं, दाल को हमारी जुपकान की रीड की हट्डी है, हमारी जान है, और कोई सी आपकी मैंने सुनी है, बड़ी मशूर है, वह दाल संदू, जाजी वह चटपटी होगी, दाल तो यही है, दाल मकणी वाली, रेसेपी अलग है, उसको बनाने का तरीक करने के बार, एक के बाद के पाद यहां के चीजे प्रेपर होती है, एक-क » Hack comunidad आज है, हमारा यहार जो आँआ, पर होता है, अंदर मोटे पीतल के ओ जाल को फॉइल करते हैं. देखें सरु, आजी, आईए, आएए, आओका. यह हमारी. बोचे यह बताइए, यही पीतल की पतीली हर जगा क्यों होता है दाल के साथ? यह आपको ज्यादा तर पंजाब में और हिमाचल में मिलेगी. पंजाब में में मैं इसके पानिया और हिमाच यह तो सुबह के लिए जो दुपवेर को तेहर हुई है वो आपको खिलाएंगे ना तो आपको रेस्टोरेंट में मिलेगी ना किसी बड़े होटल में मिलेगी लेकिन आपको उसके लिए देसी लोगों के पास पुराने शेहरों में पुराने गल्यों में ही आना पड़े हैं सारा दिन हमारे साथ भाहिसाब ने स्ट्रीट कूर शूट किया है अब लास्ट में जो डिनार हो यही होना था क्या शुरू कर रहे हैं दाल सिंदू भीया दाल सिंदू जी विले लिए उस्ते पले नोने इसको खूब सारा भूना है बूनते-मूनते सा कलर चेंज हो गया और इसमें क्रीम अब इसके लिए बाल मॉस्टर रही है रेगिनर वाली बगार दाल मुखनी आपकी बहुत मशूर है ना हर ओर्डर में दाल मुखनी जरूर जा रही है सबसे फेमस यही है जब देखेंगे इनका चने मसाले की खुश्बूई अलग आती है अब यह बंते हुए आप देखेंगे अचा इनका चना मसाला बहुत ग्यादा वेवी वाला नहीं होता वो थिक-थिक सा कुछ उसमें मखाला होता है वो उसके अंदर तमझ निजे के लिप्टा रहता है चन जाता है विए ट्रिपल डॉलर बोला जाता विए अचा उसमें कौफतें जो खुए और पनीर के डले अचा बार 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 एक ही बात सामने आती है ऐस बात यह है कि यह पूरी फैमिली इस पूरे काम को अपने हाथों से कंट्रोल करती है इनको सब को सब काम आते हैं इनके बड़ों को भी इनके लड़कों को भी और यह चीज इसलिए जरूरी है कि भाई जब आप तक काम करना जानते होंगे न तभी आप काम लेना जानते होंगे मैं हर बार लगभा कि बाते हैं ने रिंदर भाई जो है अपने हाथों से सारा कुछ बना रहे है और हम भो एक सेक्शन तो यह था यहां सारी ग्रेवी तयार हो रही है दूसरा सेक्शन यह जो इनकी दाल तयार होती है उसके अलावा जो एक बहुत जबरदस्ता काउंटर है यहां पर जिसकी बड़ी इंपोर्टेंस है वो यह काउंटर है यहां पर जितनी भी किजम की रोटियां प जो आशी कड़क पराथे बनाते मैंने देखा इने लच्छे पराटे के लच्छे को अलग कर दिया जबर्दस्त सार हम खाएंगे अच्छा यह मिस्सी रोटी आई वेरी नाइस इसा है जब चीजे बुन्याद से अपने हाथ में होती है तो आपके हाथ में टेस्ट भी अपनी लगा रख लिया बेशन अपना पिस्ता है उस बेशन की मिस्सी रोटी बनाए गई है सारी शीजे रेडी हो गई है अब बस टेबल पर चलका इसको चखने की देर उपर तो हुआ यह इसको देख लेते हैं इनका चना मसाला आया है मलाई कोफता आया है कड़ाई पनीर आया है दाल संदू आये दाल संदू का रंगा लगे और यह दाल मखनी आ रही हर चीजा चुगी है और एक से एक खास खाने है इन सब खानों को खाने के लिए रोटी आई है तीन तरह की बटर नान एक मिस्सी रोटी और एक लच्छा पराठा शुरू करें क्योंकि यह खाना आगे लग चुका है और आप लगने के बाद ज़रा मुश्किली होता है इसको देखते रहना शुरूआ करेंगे दाल संदू दाल संदू उनोंने मुझे बताया था कि थोड़ी सी चटपटी होती है थोड़ी सी रेसिपी अलग होती है तो दाल संदू क्योंकि हमारे लिए बिल्कुल नया टेस्ट है इसलिए हम इसको लेंगे सिंपल से बटर नान से और देखते हैं यह दाल संदू हमसे क्या कहती है इन्होंने इसमें ना पनीर भी मैश कर डाला अम्बाला में बांस बजार में साजर वैश्मुडाबा पर हैं और ये घाने बड़े जबरदस्ता है बिलकुल अलग जायका है बहुत डिफरेंट है जो दाल मखनी बनाते है उससे ये बिलकुल अलग है इसके फॉरन बाद हम लेंगे दाल मखनी ताके हमें इसका और ज्यादा कट होकर जायका पता लेगे कि मालूम हो के कंपैरेजन में ये कहां ठहरती है बटर नान साही लेते हैं वहाँ हाँ क्या वात है ये भरपूर सानी वाला दाल मखनी का तक्रिवन बारा गंटे पक्त किया उस बड़े से देग में जो हम सूछते हैं कि पीतल गाई लेकिन उसमें नहीं बताया तीन धाते मिक्स होती है दाल मखनी अपनी जगा आप है इसकी जगा दाल संदू नहीं ले सकती अगर आपको को डिफरेंट खाना है तो आप ज़रू ए हूं कि यह इनका लच्छा पराथा के साथ कढ़ाई पनीर क्या कहता है इसी से पूछ ले ने यह बड़ी भनीमत की बात है कि इस वक्त यहां थोड़ा सारश कम है हमध्साइक्शन में बैठ है हैं यहां बैद सिर्फ फैमली जु से बैठने की ईιοजास्ट है मैं लेकि कड़ाई पनी किड़ाई पनी तक इसका जवाब नहीं है इसका जवाब हेफ सीदों है लंग कर दगाल हुद्या कि इन वह था जव्राइपनी पनी मतल सकर्च मारु पथा बहुत कह Hare यह खोएके और पनीर के मिक्स कोफते होते हैं चोटे-चोटे से, उसको मलाई कोफता कहते हैं, इस लच्छा पराइटा से खागर देखेंगे यह मलाई कोफता है, सागर वैशनु धावे का है, अमबाला में है, फिलाल हमारे हाथ में है, टेबल पर सामने रखा है और खुश्भू है, छोड़ रहा है, फिलाल जबान के सेंसर स्पेस निवाले पर अखते हैं, और सारे सेंसर को एक्टिवेट करके कहते हैं, हमें इसका सा तोड़ा सा स्वीट, थोड़ा सा नमकीन टाइप मिलेगा, उसी का जैसा मुझा है, जब आप इसको चबाते हैं, अंदर से मीठा निकलता है, ग्रेवी थोड़ा से मसालो वाली होती है, तो एक कॉम्बिनेशन का स्पार्क होता है, यह होता है मलाई कोफता, परसनली मसाला ग्रेवी वाला होता है, लेकिन यह हमारी मिस्सी रोटी, यह है पीओर बेशन में एक भरपूर सा निवाला लिया जाएगा, इस चना मसाला का, आहा हाँ, क्या बाद है, यह बड़ा जालिम निवाला है, हुश्बू है, हल्के बुल्के से जायक है, खालिस चना जना, और उसकी हलकी हलकी सौन्दी सौन्दी ती खुश्बू जब आपके निवाले को चबाने के वाद आती है तो पता लगता है कि आप सागर बैशनु डाबे पे चना मसाला का रहा है जो पूरा दिन हमारा गुजरा है जायकों में उलच के गुजरा है जायकों से गुजर के गुजरा है और इसका आखिर हुआ है बांस बजार के सागर बैशनु डाबे पे तो इन पूरे दिन के जायकों के साथ बांस बजार से सागर बैशनु डाबा से अंबाला से मुझे या झाल